कागज में कील घुसा दो, प्यार पूरी जिंदगी के लिए गुलाम बन जाएगा, दस मिनट में कॉल करने लगेगा। जी हाँ भक्तों, यदि आप किसी से सच्ची मोहब्बत करते हैं और वह स्त्री पुरुष आपसे प्यार नहीं करता या नहीं करती, आप चाहते हैं वह भी आपसे प्यार करने लगे, आपकी मोहब्बत में बेचैन हो जाए, आपकी मोहब्बत में तड़पने लगे, हमेशा हमेशा आप ही के बारे में सोचे, हमेशा हमेशा आप ही के बारे में बात करे, आप ही के ख्यालों में वह खोया रहे, खोई रहे, तो आज हम आपके लिए मोहब्बत में जीत हासिल करने का, प्यार में जीत हासिल करने का बड़ा ही पावरफुल और एक महाशक्तिशाली असली वशीकरण विधि आज हम आपको बताएंगे, जिसको यदि आप अच्छे से समझ लेते हैं और जैसे जैसे हम बता रहे हैं वैसे वैसे इस विधि को आप कर देते हैं तो यकीन मानिए पल भर में ही किसी भी लड़का लड़की को अपनी मोहब्बत में बेचैन कर सकते हैं, अपनी मोहब्बत में उसको तड़पा सकते हैं, अपने प्यार में उसको पागल दीवाना बना सकते हैं। लड़का लड़की हर समय आप ही के बारे में सोचेगी, हमेशा हमेशा आप ही के बारे में बात करेगी, आप ही के ख्यालों में वह खोई रहेगी, खोया रहेगा। जी हाँ, जिसके लिए भी यह विधि आप कर देंगे वह आपकी मोहब्बत में बेचैन हो जाएगा, आपकी मोहब्बत में तड़पने लगेगा, तड़पने लगेगी। तो कोई भी इसको कर सकता है, घर बैठे कर सकता है, बिल्कुल मुफ्त में कर सकता है और यकीन मानिए बहुत ही पावरफुल और ज़बरदस्त टोटका है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे और किस प्रकार से इसको आपको करना है। इसको करने के लिए आपको एक कील, ठीक है, एक नई कील होनी चाहिए, इस चीज़ का इस में आपको विशेष ध्यान देना है। और एक छोटा सा आपको कागज़ का इस तरह का एक टुकड़ा चाहिए बस, और एक मार्कर पेन। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने प्यार का मन ही मन ध्यान करना है, उसका चेहरा अपने दिलो दिमाग में आपको बसाना है। और भक्तों, मैं आपसे हाथ जोड़ करके विनती करता हूं कि ये एक असली वशीकरण विधि है, इसका आपको गलत प्रयोग बिल्कुल नहीं करना है। यदि आप किसी से सच्ची मोहब्बत करते हैं, सच्चा प्यार करते हैं, तभी इस प्रयोग को आपको करना है। बेवजह किसी को परेशान करने के लिए इसको बिल्कुल नहीं करना है। हमारा मतलब यह है कि यदि उससे आप शादी करना चाहते हैं, घर बसाना चाहते हैं, तो ही इस प्रयोग को आपको करना है। किसी को परेशान करने के लिए आपको ये नहीं करना है। तो आपको क्या करना है, चलिए मैं बताता हूँ। आपको एक कागज़ ले लेना है छोटा सा इस तरह से, ठीक है, और इसको इस तरह से दो भागों में मोड़ना है। अब आपको एक भाग पर क्या लिखना है, सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए जिससे कि कहीं पर कोई गलती ना हो। सबसे पहले आपको क्या करना है, उसका नाम लिखना है जिसको भी आप अपने वश में करना चाहते हैं, अपने करीब लाना चाहते हैं। मान लिया उसका नाम रमेश है, तो इस तरह से रमेश लिख देना है, ठीक है। अब प्लस करके अपना नाम लिख देना है, जैसे कि आपका नाम है गीता, तो आपको गीता लिख देना है। नाम आप किसी भी भाषा में आप लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आपको इस वाले भाग पर एक वर्ड लिखना है, ये ध्यान से देख लीजिए, जो कि वशीकरण का एक बहुत ही पावरफुल वर्ड है। इस वर्ड को आपको लिख देना है। बाद में कील का क्या करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर आपको लिखना है ये वसम भव। ये आपको लिख देना है। बहुत ही आसान और बड़ा ही पावरफुल और ज़बरदस्त वर्ड है, ये बड़ा ही शक्तिशाली चमत्कारिक वर्ड है। आपको इस तरह से लिख देना है, एक तरफ नाम अपना और उसका, और फिर वसम भवा। अब इसको दो भागों में जैसे हमने बताया था इस तरह से मोड़ लेना है, एक दूसरे के ऊपर ये आना चाहिए इस तरह से, ठीक है। अब आपको क्या करना है, एक कील लेनी है, इस तरह से अपने हाथ में पकड़ना है और अपने प्यार का मन ही मन ध्यान करना है, उसका चेहरा अपने दिलो दिमाग में आपको बसाना है और यही वर्ड जो इसके अंदर आपने लिखा है यही वर्ड आपको बोलना है, वसम भव वसम भव। कितनी बार? कम से कम सात बार। जी हाँ, सिर्फ सात बार बोलने से ही यह जो अपना असर है वो दिखाना शुरू कर देगा। और जैसे ही इसके अंदर आप कील घुसाएंगे, आपका प्यार आपसे मिलने के लिए बेचैन हो जाएगा, आपसे मिलने के लिए तड़प उठेगा, तड़प उठेगी। आपको क्या करना है, इस तरह से कील घुसा देनी है इसके अंदर। अब इसको ले जा कर के कील को आपको घर से बाहर कहीं जाना है और कहीं भी आपको पीपल का वृक्ष दिखाई दे या तुलसी का पौधा दिखाई दे, वहाँ पर इसको मिट्टी में इसको दबा देना है। बस इतना सा कार्य आपको करना है और यकीन मानिए, मैं गारंटी देता हूँ, इतना करते ही लड़का लड़की आपकी मोहब्बत में बेचैन हो जाएगी, आपकी मोहब्बत में तड़पने लगेगी, तुरंत आपके पास चली आएगी, आपसे संपर्क बनाने की कोशिश करेगी।